हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम गुप्ता। सो आज के video में बात करेंगे कि Gmail के password के बारे में कि यदि आपका Gmail का password आप भूल गए हो या फिर किसी और ने आपका Gmail id create करी है और आप उसका password नहीं पूछ पाए हो और आपके फ़ोन में लॉगिन तो है Gmail id लेकिन आपको उसका password नहीं पता है। देखिए, Gmail बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट आईडी है जिसमें कि आपका पूरा फ़ोन उस पर डिपेंड करता है। आपकी सारी जो ऐप्स हैं या कोई वेबसाइट है या आप किसी भी चीज़ में या प्ले स्टोर में या प्ले बुक्स में या गेम्स में लॉगिन करते हो तो आपको Gmail id की ज़रूरत पड़ती है। तो आज के video में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप अपने password को देख सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप अपने password भूल गए हो तो किस तरीके से आप उस password को रिकवर कर सकते हो, एक नया password बना सकते हो। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले कि अगर आपके फ़ोन में लॉगिन है आपका Gmail id लेकिन आपको उसका password नहीं पता है तो उसके दो तरीके हैं। एक तो क्या है, एक तो आपको आपको जाना है अपना गूगल क्रोम पे और इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स में। इसके बाद नीचे एक देखिए ऑप्शन आ रहा है password का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए आपका अकाउंट ऊपर दिखा रहा होगा, जो भी जिस भी आईडी से आपका लॉगिन होगा यहाँ पे दिखा रहा होगा, ठीक है। इसके बाद आपको password पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है सेव password का। अगर यहाँ पे ये ऑन होगा तो आपका Gmail का password यहाँ पे सेव होगा, लेकिन बहुत सारे लोग इसको ऑफ रखते हैं क्योंकि ये सिक्योरिटी की वजह से सही नहीं रहता है, लेकिन बहुत सारे लोगों के ये ऑटोमेटिकली ऑन रहता है। तो इसको आपको देखना चाहते हो तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे नीचे आके देखना accounts dot Google dot com पे। अगर ये आपका ऑन होगा तो यहाँ पे आपका जो password है वो शो हो रहा होगा, लेकिन अगर आपका यहाँ पे password ऑन नहीं है, सेव password, तो फिर आप अपने password को कैसे देख सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है गूगल का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, मैनेज योर Google Account पे जाना है, ठीक। इसके बाद आपको जाना है यहाँ से पर्सनल इन्फो में, और यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे आना है स्क्रॉल करके। ये देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है password का, तो मेरा दिखाएगा लास्ट चेंज 11 जुलाई 2018, यानी कि लगभग तीन साल से हमने अपना password change नहीं किया है। अगर यहाँ पे देखिए डॉट डॉट जो दिख रहे हैं, आप इसको देखना चाहते हो तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। ये इतनी आसानी से नहीं दिखा सकता है क्योंकि अगर आपका फ़ोन किसी और के हाथ में है तो वो भी तो ये काम कर सकता है। तो उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स जो हैं फॉलो करने होंगे। ये देखिए, to continue first it first verify that it's you, मतलब ये पूछ रहा है कि आपको कंटिन्यू करने के लिए सबसे बताना पड़ेगा कि आपको ये फ़ोन आपके हाथ में है या नहीं है। अगर नहीं है या आपको password नहीं पता तो आप क्या करोगे, आप जाओगे फॉरगॉट password पे।
ठीक है, यहाँ पे भी दो तीन ऑप्शन आपके सामने आएंगे अपने password को रिकवर करने के लिए। यहाँ पे क्या आप अपना स्क्रीन लॉक को यूज़ करके आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि स्क्रीन लॉक का जो ऑप्शन होता है या स्क्रीन लॉक जो होता है वो केवल आपको ही पता होता है, तो उसको आप यूज़ करके आगे बढ़ सकते हो। यहाँ पे आप अपना फिंगरप्रिंट यूज़ कर सकते हो या जो भी पिन या जो भी पैटर्न आपने लगाया होगा उसको आप यूज़ कर सकते हो। ठीक, उसके बाद यहाँ से आप क्या कर सकते हो, जो भी ऑप्शन मांगेगा आपको उसको देना पड़ेगा। यहाँ पे अपना क्रिएट password आप कर सकते हो, आप नया password आप अपना बना सकते हो और उसको सेव कर सकते हो, जिससे कि क्या होगा, आप उसको एक जगह लिख लोगे और फिर कभी आपको password की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये तो एक ऑप्शन है। यदि आपका फ़ोन का लॉक नहीं यूज़ करना चाहते हो तो उसके लिए भी एक ऑप्शन है। आपको क्या करना है, देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि दूसरा ऑप्शन किस तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे आपको फॉरगॉट password पे क्लिक करना है पहले, देन उसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए स्क्रीन लॉक वाला ऑप्शन आ रहा था, आपको इसको नहीं यूज़ करना है, ट्राई अनदर वे, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए ये खुद आपका एक पॉपअप मैसेज भेजता है गूगल, आपके जो फ़ोन नंबर उसमें रजिस्टर्ड होगा इस तरीके से, is it your trying to recover your account. तो आप अगर यहाँ से यस कर दोगे, देखिए आपका मतलब जस्ट नाउ वही दिखाएगा पॉपअप, इसको आप यहाँ से यस कर देंगे तो क्या होगा, साइन इन अप्रूव्ड हो गया है और अब आप यहाँ से फिर से अपना नया password जो है क्रिएट कर सकते हो। तो ये थे दो ऑप्शन जो मैंने आपको बता दिए हैं। इस तरीके से आप अपने password को देख सकते हो पुरानी आईडी का, और अगर आप password अपना भूल गए हो तो आप एक नया password क्रिएट कर सकते हो। सो होप के video आपको पसंद आया होगा। तो इसी तरीके का और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.